तो इस बार वो एक सौ बीस रुपए पे सेल करना शुरू कर देगा और जब बहुत सारे इन्वेस्टर्स ऐसा ही करेंगे, लेकिन उसके बाद शेयर की प्राइस ज्यादा नहीं बढ़ पाई और इसने यहां पर अपना लोअर लो बनाया। तो इस तरीके से आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहां पर जो शेयर की प्राइस है वो लगातार हायर हाई और हायर लो बना रही है। Share market से पैसे कमाने के दो तरीके होते हैं, एक होता है Investing और दूसरा होता है trading. अगर मान लीजिए आप Investing से पैसे कमाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक स्टॉक का सेक्टोरल एनालिसिस करना होता है, फिर उसका बिजनेस एनालिसिस करना होता है, फिर आपको उसका फंडामेंटल एनालिसिस करना होता है, वैल्यूएशन एनालिसिस करना होता है और उसका मैनेजमेंट एनालिसिस करना होता है। और ये सब करने के बाद आप एक स्टॉक में Invest करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। और वहीं अगर आप trading करते हैं तो इसमें आपको स्टॉक का technical analysis करना होता है, जिसमें बेसिकली हमें इन चार्ट्स को स्टडी करना होता है और इस technical analysis के बेसिस पर आप स्टॉक में trade लेते हैं और शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट कमाने की कोशिश करते हैं। ये शॉर्ट टर्म एक मिनट, पांच मिनट, दस मिनट से लेकर कुछ हफ्ते या कुछ महीने हो सकता है। तो Investing के ऊपर तो हमने ऑलरेडी एक कोर्स बना रखा है जो कि छियालीस लेक्चर्स का कोर्स है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम trading की बात करने जा रहे हैं और इसमें हम समझेंगे कि आप technical analysis कैसे कर सकते हैं। ये एक बहुत ही डिटेल्ड वीडियो होने वाली है जिसमें आपको technical analysis के बारे में लगभग सब कुछ पता चल जाएगा। तो अगर आप trading से पैसे कमाना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए एक लाइफ चेंजिंग वीडियो होने वाली है। और अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देख लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको technical analysis के ऊपर कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये technical analysis आखिर होता क्या है। तो देखिए, technical analysis का मतलब होता है बेसिकली इस जैसे कुछ चार्ट्स होते हैं, इनको स्टडी करना। और technical analysis के बेसिस पर हम ये पता करने की कोशिश करते हैं कि यहां से शेयर की प्राइस ऊपर जाएगी या फिर नीचे जाएगी। और अगर आप ये एक्यूरेटली पता कर पाए कि शेयर की प्राइस ऊपर जाएगी या फिर नीचे, तो इस बेसिस पर आप trade लेकर अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। अब यहां पर आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि इन चार्ट्स को देखकर हम कैसे पता कर लेंगे कि शेयर की प्राइस ऊपर जाएगी या फिर नीचे जाएगी। अरे भाई, चार्ट तो ऊपर भी बन सकता है, नीचे भी बन सकता है, तो इससे हमें कैसे पता चल जाएगा कि शेयर की प्राइस ऊपर जाएगी या फिर नीचे जाएगी। तो देखिए, share market में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कहावत है और वो ये है कि हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, यानी हिस्ट्री खुद को रिपीट करती है। तो चार्ट्स में आपको ऐसे बहुत सारे पैटर्न्स देखने को मिलते हैं जो कि खुद को बार बार रिपीट करते हैं, और क्योंकि वो चीज ऑलरेडी पास्ट में हो रखी है तो उस पास्ट के बेसिस पर हम ये प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं कि फ्यूचर में उस शेयर की प्राइस में क्या होगा। ये सब कैसे करना है ये मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा, बहुत डिटेल में हम हर एक चीज को कवर करने वाले हैं। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो पहला रीजन तो हमें समझ आ गया है कि ये जो हिस्ट्री है ये खुद को बार बार रिपीट करती है, और क्योंकि चार्ट में पहले भी कभी ऐसा हुआ होगा कि शेयर की प्राइस नीचे जाने के बाद उठी होगी, तो वो क्यों उठी थी, इन चीजों को स्टडी करके हम आगे शेयर की प्राइस को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद जो दूसरा रीजन है जिसके बेसिस पर हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं वो और ज्यादा एक्यूरेट है और वो और ज्यादा डिटेल्ड है।
जो कि है डिमांड एंड सप्लाई। देखिए, शेयर की प्राइस बढ़ने और घटने के पीछे डिमांड एंड सप्लाई का ही हाथ होता है और इसी के बेसिस पर शेयर की प्राइस बढ़ती और घटती है। अगर मान लीजिए किसी स्टॉक में अचानक से डिमांड आ जाती है, बहुत सारे लोग किसी स्टॉक को अचानक से खरीदने लगते हैं, तो उस स्टॉक की प्राइस बढ़ जाती है। और अगर किसी स्टॉक को अचानक से बहुत सारे लोग बेचना शुरू कर देते हैं तो उस स्टॉक की प्राइस गिरना शुरू हो जाती है, क्योंकि उस स्टॉक में सप्लाई आ गई है। ये एक जनरल प्रिंसिपल है जो कि इकोनॉमिक्स में भी आपने सुना ही होगा कि जिस चीज की डिमांड बढ़ती है उसकी प्राइस बढ़ती है। और यही सेम प्रिंसिपल क्योंकि stock market में भी अप्लाई हो रहा है और stock market पे अप्लाई होने के बाद वो शेयर की प्राइस में दिखाई दे रहा है, इसलिए ये जो technical analysis है ये काम करता है और इसके बेसिस पर हम शेयर की प्राइस किधर जाएगी ये पता कर सकते हैं। तो अब आपको समझ आ गया है कि technical analysis क्यों काम करता है। तो मैंने आपको बताया था कि technical analysis में बेसिकली हम इन चार्ट्स को स्टडी करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि चार्ट सिर्फ इस तरीके के कैंडलस्टिक पैटर्न वाले चार्ट नहीं होते हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे टाइप के चार्ट होते हैं और वो चार्ट्स अभी एक एक करके मैं आपको यहां पर स्क्रीन में दिखाता हूं। तो एक चार्ट तो आपको ये कैंडलस्टिक पैटर्न वाला दिखाई दे रहा है। इसके बाद मैं यहां से चेंज करता हूं चार्ट्स को, तो आप देखेंगे कि यहां पर इतने सारे टाइप्स के चार्ट अवेलेबल हैं। इसमें जो पॉपुलर चार्ट्स हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो एक चार्ट तो ये हमारा कैंडलस्टिक पैटर्न वाला हो गया। इसके बाद जो सेकंड पॉपुलर चार्ट है वो है इस तरीके का लाइन चार्ट। इसमें भी शेयर की प्राइस ही दिखाई दे रही है, लेकिन उसको लाइन की फॉर्म में दिखाया जा रहा है। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉपुलर चार्ट है वो है यहाँ पर बार चार्ट भी कई बार यूज होता है, लेकिन ज्यादातर इनको यूज नहीं किया जाता है, इसलिए लास्ट में हम कैंडलस्टिक पैटर्न वाले चार्ट को ही यूज करेंगे। लेकिन आपको ये सब कुछ पता होना भी जरूरी है, इसलिए मैं आपको ये सब कुछ बता रहा हूं। तो देखिए इस तरीके का बार चार्ट भी होता है, इसके बाद इस तरह का हॉलो कैंडल वाला चार्ट भी होता है, और इसके बाद हाकीनाशी कैंडल्स के ऊपर भी एक चार्ट बेस्ड होता है जो कि कई बार यूज किया जाता है। तो इस तरीके के बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट चार्ट्स मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन सबसे ज्यादा क्योंकि जापानीज कैंडलस्टिक पैटर्न वाले चार्ट्स ही यूज किए जाते हैं, इसलिए हम भी उन कैंडलस्टिक पैटर्न्स का ही यूज करेंगे और ज्यादातर मार्केट में आपको यही देखने को मिलेगा और इन्हीं का यूज किया जाता है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इनके अलावा भी और बहुत सारे टाइप के चार्ट होते हैं। तो चार्ट्स तो आपने देख लिया कि बहुत सारे टाइप के हैं और ये सभी शेयर की प्राइस बता रहे हैं। अब ये जो चार्ट हैं ये तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हैं, ये आपको समझ आ गया है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन चार्ट्स को डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम्स में एनालाइज किया जा सकता है? यानी यहां पर आप ध्यान से देखिएगा, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूं। अभी हमने यहां पर क्योंकि वन मिनट की कैंडल सेलेक्ट कर रखी है, यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा हमने वन मिनट की कैंडल सेलेक्ट कर रखी है। तो इस केस में एक जो कैंडल आपको यहां पर दिखाई दे रही है ना, ये एक मिनट की कैंडल है।
तो इसमें हमें यह पता चलता है कि शेयर की प्राइस में पिछले एक मिनट में क्या हुआ है। देखिए अभी यहां पर मार्केट चल रहा है तो ये पिछले एक मिनट की कैंडल है जो कि अभी मार्केट में बन रही है। ये आपको दिखाई दे रहा है, ये ग्रीन कलर की कैंडल है और यहां पर इसके साथ ही एक रेड कलर की कैंडल है। अब अगर मैं इसको चेंज कर देता हूं फाइव मिनट की कैंडल में, वैसे हम इसको थ्री मिनट में भी कर सकते हैं, और अब ये जो एक कैंडल है ये तीन मिनट की कैंडल बन गई है, यानी इसमें तीन मिनट की शेयर की प्राइस में क्या हो रहा है वो हमें देखने को मिलेगा। इनका मतलब क्या है ये भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। अब इसके बाद मान लीजिए मैं इसको फाइव मिनट में चेंज कर देता हूं तो अब ये पांच मिनट की कैंडल बन गई है और हमें दिखाई दे रहा है कि पिछले पांच मिनट में शेयर की प्राइस गिर रही है। जबकि अगर मैं इसे वन मिनट में करूं तो हमें दिखाई दे रहा था कि पिछले एक मिनट में भी अब शेयर की प्राइस गिरने लग गई है, जबकि उस टाइम पर एक मिनट में शेयर की प्राइस बढ़ रही थी। अब इसको थोड़ा टाइम फ्रेम को बढ़ाते हैं और पंद्रह मिनट करते हैं। अब देखिए हम पंद्रह मिनट में देखेंगे तो पिछले पंद्रह मिनट में शेयर की प्राइस यहीं घूम रही है। तो ऐसे मल्टीपल टाइम फ्रेम्स में शेयर की प्राइस को देखा जा सकता है और उसको एनालाइज किया जा सकता है। अब यहां पर एक और चीज आपको बता दूं कि आपने देखा था कि वन मिनट की कैंडल थी, ये फिफ्टीन मिनट की कैंडल है। अब इसको ना थोड़ा और बड़ा करते हैं। अब जाते हैं हम पूरा एक दिन की कैंडल में, तो इसमें आज पूरे दिन में शेयर की प्राइस में क्या हुआ है वो हमें देखने को मिल रहा है। इससे एक दिन पहले वाली अगर हम कैंडल देखेंगे तो ये कैंडल हमें बताएगी कि एक दिन पहले शेयर की प्राइस में क्या हुआ था। अब अगर हम और आगे बढ़ना चाहें तो आप देख सकते हैं कि यहां पर हम पूरे महीने की भी एक कैंडल ले सकते हैं, यानी पिछले एक महीने में शेयर की प्राइस देखिए बढ़ रही है। उससे एक महीने में शेयर की प्राइस बढ़ी थी, लेकिन उससे एक महीने पहले शेयर की प्राइस गिरी थी। अब अगर हम और बड़े टाइम फ्रेम में देखना चाहें तो हम देख सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। अब ये सब कुछ तो मैं आपको समझा रहा हूं, लेकिन मान लीजिए जब हम trading करते हैं तो वहां पर हम एक साल की कैंडल तो देखेंगे नहीं या एक महीने की कैंडल नहीं देखेंगे। वहां जनरली हम पांच मिनट, एक मिनट या पंद्रह मिनट की कैंडल का ही यूज करेंगे, क्योंकि हम थोड़ी देर में ही शेयर को बाय करके थोड़ी देर में सेल करने वाले हैं। लेकिन ये सब कुछ भी आपके लिए सीखना जरूरी है। तो देखिए यहां पर हमें एक महीने की कैंडल अभी दिखाई दी थी। अब आगे बढ़े तो यहां पर हमारे पास बारह महीने की भी कैंडल है, यानी पिछले एक साल की जो शेयर की प्राइस है वो आपको सिर्फ एक कैंडल में देखने को मिल रही है। तो देखिए एक मिनट की भी आप कैंडल देख सकते हैं और आप चाहें तो एक साल की भी कैंडल देख सकते हैं। अब जब हमने इस कैंडल को एक साल का कर दिया है तो अब आप देखेंगे तो यहां पर पूरा एक साल आपको यहां पे दिखाई दे रहा है और ये स्टॉक जब से लिस्ट हुआ था तब से आप देख सकते हैं कि शेयर की प्राइस कहां थी। तो ये स्टॉक एन एस ई में नाइनटीन नाइंटी वन में आया था और उस टाइम पर इस स्टॉक की जो प्राइस थी वो लगभग बीस रुपए के आसपास थी। उसके बाद से आप देखेंगे नाइनटीन नाइंटी टू में ये थी, नाइनटीन नाइंटी थ्री में ये थी, और ऐसे एक एक कैंडल आपको पूरा एक एक साल दिखा रही है। और ऐसे आप मल्टीपल टाइम फ्रेम में एक स्टॉक को एनालाइज कर सकते हैं। और आज हम पहुंच चुके हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में।
तो अब आपको ये तो समझ आ गया है कि एक स्टॉक को हम मल्टीपल टाइम फ्रेम में एनालाइज कर सकते हैं, और मैंने आपको ये भी क्लियर कर दिया है कि अगर मान लीजिए आप trade कर रहे हैं तो वहां पर आप एक मिनट, पांच मिनट, पंद्रह मिनट या मैक्सिमम आधे घंटे की ही कैंडल देखेंगे, और अगर आप स्विंग trading कर रहे हैं तो उसमें आप ज्यादा से ज्यादा एक दिन की कैंडल देखेंगे। तो इतनी बड़ी कैंडल्स की आपको जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन यहां पर आपको यह तो समझना होगा कि इन कैंडल्स का मतलब क्या है, ये कैंडल्स बन कैसे रही है। तो अब चलिए इसको अच्छे से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम ग्रीन कैंडल को समझने जा रहे हैं। तो ग्रीन कैंडल का मतलब तो आप जानते हैं कि अगर कोई कैंडल ग्रीन बनी है तो इसका मतलब है कि वहां पर शेयर की प्राइस बढ़ी है, और अगर कोई कैंडल रेड कलर की बनी है तो इसका मतलब है कि वहां पर शेयर की प्राइस गिरी है। तो देखिए, एक जो कैंडल होती है वो बेसिकली दो चीज से मिलकर बनती है। एक होती है कैंडल की बॉडी, जो कि आपको ये दिखाई दे रही है, ये कैंडल की बॉडी है, और दूसरी होती है कैंडल की विक, जिसको शैडो भी कहा जाता है। यहां पर छोटी सी है, आपको उतना प्रॉपरली दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो इस तरीके से होती है एक कैंडल की विक, जो कि ऊपर भी होती है नीचे भी होती है। इसको अपर विक कहा जाता है, इसको लोअर विक कहा जाता है, इसको कुछ लोग शैडो भी बोलते हैं। तो आप इसको शैडो भी बोल सकते हैं इन पतली सी डंडियों को जो ऊपर नीचे हैं, या फिर आप इन्हें विक भी बोल सकते हैं। मैं पर्सनली विक बोलना प्रेफर करता हूं। इसके बाद ये जो पार्ट है, हमें ये वाला जो पार्ट दिखाई दे रहा है, ये है इस कैंडल की बॉडी। तो आपको समझ आ गया कि कैंडल दो चीज से मिलकर बनती है, एक होती है विक और दूसरी होती है बॉडी। तो अब ये जो कैंडल है ना, ये बेसिकली बन तो गई है, लेकिन हमें समझा क्या रही है, अब हमारे लिए ये समझना जरूरी है। तो एक बार इसको हम क्लीन कर देते हैं। तो यहां पर जो बॉडी और विक है ये डिफरेंट डिफरेंट चीजें बताती हैं। सबसे पहली चीज जो हमारी बॉडी बताती है वो बॉडी जहां पर ओपन हो रही है, जैसे यहां पर बॉडी ओपन हो रही है तो ये जो पॉइंट है ये है इसकी ओपनिंग प्राइस, यानी यहां पर शेयर की प्राइस जो है वो ओपन हुई है। मान लो यहां पर अगर शेयर की प्राइस चार सौ रुपए थी तो ये इसकी ओपनिंग प्राइस है। तो अगर ऐसे में अगर मान लीजिए एक साल की कैंडल है तो एक जनवरी को या फिर फर्स्ट trading डे को शेयर की प्राइस चार सौ रुपए पर रही होगी। अगर ये एक मिनट की कैंडल है तो एक मिनट पहले शेयर की प्राइस चार सौ रुपए पे रही होगी। तो इस तरीके से ये ओपन प्राइस है, आपको समझ आ गया है। इसके बाद एक कैंडल की बॉडी का जो अपर पॉइंट होता है इसको कहते हैं इसकी क्लोजिंग प्राइस। तो ये इसकी क्लोजिंग प्राइस है, ठीक है। अब क्लोजिंग में आप देख सकते हैं कि जो शेयर की प्राइस है वो सिक्स सिक्सटी सिक्स रुपीज पे चल रही है, यानी जो शेयर की प्राइस है वो ओपन हुई थी चार सौ रुपए पे और उसकी जो क्लोजिंग प्राइस है वो है सिक्स सिक्सटी सिक्स रुपीज, यानी जो कैंडल है वो सिक्स सिक्सटी सिक्स रुपीज पर क्लोज हुई है। तो क्योंकि यहां पर हमने एक साल की कैंडल पकड़ रखी है तो एक साल पहले शेयर की प्राइस चार सौ रुपए पे ओपन हुई थी और अभी जो शेयर की प्राइस है वो सिक्स सिक्सटी सिक्स रुपीज पे है। अभी शेयर की प्राइस क्लोज नहीं हुई है, वो साल खत्म होने के बाद क्लोज होगी।
तो अभी ये कैंडल चल रही है, जबकि इससे पहले वाली जो कैंडल है वो क्लोज हो चुकी है। तो हमें ये समझ आ गया है कि कैंडल की बॉडी का जो लोएस्ट पॉइंट होता है वो कैंडल की ओपनिंग प्राइस होती है, जो कि इस केस में चार सौ रुपए है, और कैंडल की बॉडी का जो ऊपर वाला पॉइंट होता है वो कैंडल की क्लोजिंग प्राइस होती है। लेकिन इसके अलावा भी हो सकता है कि इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में शेयर की प्राइस थोड़ा और नीचे गई हो। मतलब ओपन तो चार सौ रुपए पे हुई थी, लेकिन ओपन होने के बाद हो सकता है ना कि शेयर की प्राइस गिरकर साढ़े तीन सौ रुपए पे आ गई हो। तो ये चीज हमारी लोअर विक बताती है। तो लोअर विक जहां तक गई है इसका मतलब शेयर की प्राइस ओपन तो यहां हुई थी, लेकिन ओपन होने के बाद इतना नीचे तक गिरी थी। तो जो लोअर विक है वो हमें यह बता रही है कि शेयर की प्राइस कितना नीचे तक गई थी। ऐसे ही जो अपर विक है वो हो सकता है कि शेयर की प्राइस क्लोज तो छह सौ छियासठ रुपए पे हुई, लेकिन उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में चाहे वो एक मिनट का हो या एक साल का हो, शेयर की प्राइस हो सकता है कि सात सौ रुपए पे गई हो। तो हमारी जो अपर विक है वो हमें यह बताती है कि शेयर की प्राइस उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में कहां तक गई थी। तो इस केस में हमने एग्जांपल के लिए मान लिया कि सात सौ रुपए तक गई थी। यानी जो कैंडल की बॉडी का लोएस्ट पॉइंट है वो कैंडल की ओपन प्राइस होती है, जो कैंडल की बॉडी का टॉप पॉइंट है वो शेयर की क्लोज प्राइस होती है। इसके बाद जो विक का टॉप पॉइंट होता है इसको कहा जाता है इसका हाई, और इसका जो लोएस्ट पॉइंट होता है इसको कहा जाता है इसका लो। अब ये तो ग्रीन कैंडल की बात थी और ग्रीन कैंडल में शेयर की प्राइस बढ़ रही है। तो अगर हम रेड कैंडल की बात करें तो यहां पर सीन थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। तो चलिए अब इसको भी समझ लेते हैं। आपको ग्रीन कैंडल का तो पता है कि शेयर की प्राइस यहां पर ओपन हुई, यहां पर क्लोज हुई, यहां पर इसका हाई बना, यहां पर इसका लो बना। तो अगर हम रेड कैंडल की बात करें तो इस केस में तो शेयर की प्राइस गिर रही है, तो यहां पर जो शेयर की ओपन प्राइस है वो यहां पर है, यानी शेयर ऊपर ओपन हुआ था और उसके बाद प्राइस गिर रही है, तभी तो वो एक रेड कलर की कैंडल बनी है। तो इस केस में जो इसकी ओपन प्राइस होती है वो ऊपर होती है, यानी अगर किसी कैंडल की जो ओपन प्राइस है वो ऊपर है और उसकी जो क्लोज प्राइस है वो नीचे है तो वो एक रेड कलर की कैंडल बनती है। और अगर किसी कैंडल की जो ओपन प्राइस है वो नीचे है और क्लोज प्राइस ऊपर है तो वो एक ग्रीन कलर की कैंडल बनती है। इसके अलावा हाई और लो दोनों में सेम ही रहता है। तो इस तरीके से हमारी ग्रीन और रेड कैंडल बनती है और ये ग्रीन और रेड कैंडल हमें ओपन एंड क्लोज प्राइस और इसके साथ ही हाई एंड लो प्राइस समझाती हैं। अब कैंडलस्टिक पैटर्न के बाद technical analysis में जो नेक्स्ट चीज आपको समझनी है वो ये है कि आपने देखा होगा कि कभी शेयर की प्राइस इस तरीके से ऊपर जाती है, कभी शेयर की प्राइस इस तरीके से नीचे आती है और कई बार शेयर की प्राइस इस तरीके से मूव करती है। तो ये जो तीनों ही तरह की शेयर की प्राइस की मूवमेंट है ना, इन्हें ट्रेंड्स कहा जाता है। इसमें जब शेयर की प्राइस ऊपर को जा रही है तो इसको कहा जाता है अप ट्रेंड। यानी अगर कोई आपसे ये कहे कि शेयर की प्राइस बढ़ रही है तो इसका मतलब है कि शेयर अप ट्रेंड में है, और अगर कोई आपसे ये कहे कि शेयर की प्राइस गिर रही है तो इसका मतलब जो शेयर है वो डाउन ट्रेंड में है। और इसके बाद कई बार शेयर की प्राइस एक ही जगह पर कई दिनों तक घूमती रहती है और इवन कई बार तो कई महीनों तक घूमती रहती है, तो उसको हम साइडवेज ट्रेंड कहते हैं।
तो उसमें आपको जो शेयर की प्राइस है वो कुछ इस तरीके से मूव करती हुई नजर आती है। अब हमें पता कैसे चलेगा कि एक ट्रेंड अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है या फिर साइडवेज ट्रेंड है। यहां पर समझना तो बहुत आसान है, लेकिन जब हम इसे चार्ट में देखेंगे ना तो वहां पर समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो चलिए मैं आपको वो भी क्लियर कर देता हूं। तो देखिए, जब भी कोई शेयर अप ट्रेंड में होगा तो वहां पर जो शेयर की प्राइस है वो लगातार हायर हाई और हायर लो बनाएगी। यानी मान लेते हैं कि शेयर की प्राइस यहां पर सौ रुपए थी तो और इसके बाद बढ़कर वो डेढ़ सौ रुपये हो गई। तो ये जो डेढ़ सौ रुपये यहां पर प्राइस हुई है, ये कौन सा पॉइंट है? ये हमारा हायर हाई पॉइंट है, क्योंकि ये हाई था और ये वाला हो गया हमारा हायर हाई। इसने हाई के भी ऊपर हाई बनाया है, इसलिए इसे हायर हाई कहा जाता है। अब मान लीजिए उसके बाद थोड़ा सा शेयर की प्राइस गिरती है तो ये वाला जो पॉइंट है ये हायर हाई तो नहीं है, लेकिन ये हायर लो है, तो इस पॉइंट को हम हायर लो कहते हैं। अब इसके बाद अगर शेयर अप ट्रेंड में होगा तो शेयर की प्राइस दोबारा बढ़ेगी और दोबारा जाकर हायर हाई बनाएगी। अब ये वाला जो हायर हाई है ये पिछले वाले हायर हाई से ज्यादा होगा, यानी इस टाइम पर शेयर की प्राइस डेढ़ सौ थी तो यहां पर डेढ़ सौ से ज्यादा होगी, हो सकता है एक सौ सत्तर रुपए हो। अब हायर हाई शेयर की प्राइस ने बना दिया है। इसके बाद अगर मान लीजिए शेयर की प्राइस में थोड़ा सा करेक्शन आता है तो यहां पर शेयर की प्राइस हायर लो बनाएगी, अपने पिछले वाले लो से नीचे नहीं जाएगी, ये पिछले वाले लो के ऊपर वाला लो है। तो जब भी शेयर की प्राइस हाई के ऊपर हाई यानी हायर हाई बनाए, उसके बाद अगर छोटा करेक्शन आ भी जाए तो हायर लो बनाए जो कि पिछले वाले हाई से ऊपर होना चाहिए, उसके बाद दोबारा हायर हाई बनाए जो कि पिछले वाले हायर हाई से ऊपर होना चाहिए, तब हम ये समझ सकते हैं कि स्टॉक अप ट्रेंड में है। तो अब आपको अप ट्रेंड क्लियर हो गया है, तो चलिए अब डाउन ट्रेंड भी समझते हैं। मैं अप ट्रेंड को यहां से क्लीन कर देता हूं। तो डाउन ट्रेंड समझने के लिए मैं इसको यहां पर क्लियर बना देता हूं। तो हमें कैसे पता चलेगा कि एक स्टॉक डाउन ट्रेंड में है? तो अगर एक स्टॉक डाउन ट्रेंड में है तो यहां पर शेयर की प्राइस ने जब हाई बनाया होगा तो हाई बनाने के बाद वो लो बनाएगी और लो बनाने के बाद थोड़ा सा हो सकता है शेयर की प्राइस बढ़े यानी लोअर हाई बनाए, लेकिन उसके बाद दोबारा से गिर जाएगी और यहां पर जाकर लोअर लो बनाएगी। तो इस केस में जो नेक्स्ट वाला लो होगा वो पिछले वाले लो से और नीचे होगा। इसके बाद हो सकता है कि शेयर की प्राइस में थोड़ा करेक्शन आए और ये लोअर हाई बनाए, लेकिन ये वाला लोअर हाई इसके पहले वाले लोअर हाई से नीचे होगा। तो जब इस तरीके से ट्रेंड बनेगा तो इसको हम डाउन ट्रेंड कहते हैं। अब डाउन ट्रेंड के बाद अगर साइडवेज की बात करें तो मैंने आपको बताया कि इसमें शेयर की प्राइस लगभग एक ही डिस्टेंस पे मूव करती रहती है। तो इसमें जो शेयर की प्राइस है वो इक्वल लो और इक्वल हाई बनाती है, यानी यहां पर जो पहले वाला लो होगा और जो बाहर वाला लो होगा वो दोनों एक ही जगह पे होगा, और पहले वाला जो हाई होगा और बाद वाला जो हाई होगा वो लगभग एक ही पोजीशन में होगा। जरूरी नहीं है कि एग्जैक्ट हो, आसपास हो तो भी वो साइडवेज ही ट्रेंड होगा और उसमें शेयर की प्राइस एक ही जगह पर मूव करती रहती है। तो ऐसे तीन तरह के ट्रेंड्स आपको चार्ट में देखने को मिलते हैं। तो अब आपने इन ट्रेंड्स को समझ तो लिया है, तो चलिए अब इसे चार्ट में भी देखते हैं। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपको कितना समझ आया है। तो अभी आपको ये चार्ट देखकर क्या लगता है कि ये चार्ट अप ट्रेंड में है या फिर डाउन ट्रेंड में है?
अभी वीडियो को पॉज करके कमेंट करके बताइए। मैं चाहता हूं कि आपके और हमारे बीच में एक टू वे इंटरेक्शन हो जिसमें आप भी जवाब दें। तो कमेंट बॉक्स में अभी बताइए कि ये जो चार्ट है ये अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है या फिर साइडवेज ट्रेंड में है। तो जिन लोगों ने भी अप ट्रेंड लिखा है उनका जवाब बिल्कुल सही है। आप देख सकते हैं कि यहां पर जो शेयर की प्राइस है वो लगातार हायर हाई और हायर लो बना रही है। मैं आपको इसे पेन से समझाता हूं कि कैसे ये हायर हाई और हायर लो बना रही है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर शेयर की price seven thirty eight rupees है। उसके बाद शेयर की प्राइस बढ़कर आठ सौ छह रुपये तक गई। उसके बाद शेयर की प्राइस में थोड़ा बहुत यहाँ पे करेक्शन आया, फिर शेयर की प्राइस यहाँ पर गई, यहाँ पर थोड़ा बहुत करेक्शन आया, फिर शेयर की प्राइस यहाँ गई, यहाँ ऐसे करेक्शन आया, फिर यहाँ पर गई, यहाँ ऐसे करेक्शन आया। तो इस जगह पर आप देख सकते हैं कि लगातार शेयर की प्राइस ऊपर ही बढ़ती जा रही है। तो जब भी शेयर की प्राइस इस तरीके से ऊपर बढ़ती जाती है तो इसको हम अप ट्रेंड कहते हैं। ऐसे ही अब अगर डाउन ट्रेंड देखें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर शेयर की प्राइस ने अपना हाई बनाया था और हाई बनाने के बाद शेयर की प्राइस गिरने लगी और यहां पर इसने अपना लो बनाया। अब लो बनाने के बाद शेयर की प्राइस थोड़ा सा बढ़ी और इसने अपना लोअर हाई बनाया, लेकिन उसके बाद शेयर की प्राइस ज्यादा नहीं बढ़ पाई और इसने यहां पर अपना लोअर लो बनाया। उसके बाद थोड़ा सा लोअर हाई बनाया और उसके बाद वापस शेयर की प्राइस गिर गई और इसने अपना लोअर लो बनाया। फिर यहाँ पर शेयर की प्राइस थोड़ा सा बढ़ी, इसने लोअर हाई बनाया और उसके बाद शेयर की प्राइस गिरी, इसने यहाँ पर लोअर लो बनाया। तो यहाँ पर अब आपको समझ आ रहा है कि स्टॉक यहाँ पर डाउन ट्रेंड में है, यानी यहाँ पर शेयर की प्राइस गिर रही है। ऐसे ही अगर साइडवेज ट्रेंड की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शेयर की प्राइस ने अपना पाँच सौ नौ रुपए का लो बनाया था, उसके बाद शेयर की प्राइस बढ़कर पाँच सौ इकतालीस रुपीस तक गई, उसके बाद वापस पाँच सौ नौ रुपए तक आई, फिर थोड़ा सा बढ़कर लगभग वहीं तक गई, फिर उसके बाद वापस उसी पॉइंट पर आई है। तो यहां पर जो शेयर की प्राइस है वो साइडवेज ट्रेंड में है। अब ये तीनों ट्रेंड्स तो आपने समझ लिए हैं, लेकिन इन तीनों ट्रेंड्स को समझकर हमें क्या फायदा है? तो stock market में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेइंग है और वो ये है कि trend is your friend until it bends, यानी जब तक ट्रेंड बदलता नहीं है तब तक ट्रेंड ही आपका फ्रेंड है। और इसका मतलब यह है कि आपको हमेशा जिस डायरेक्शन में ट्रेंड चल रहा है उसी डायरेक्शन में trade लेना चाहिए। मतलब अगर कोई स्टॉक अप ट्रेंड में है तो आपको सिर्फ बाय करने के trade लेने चाहिए और अगर कोई स्टॉक डाउन ट्रेंड में है तो वहां पर आपको सिर्फ सेल करने के trade लेने चाहिए। तो ये जो ट्रेंड्स हैं ये आपके trading में और technical analysis में बहुत काम के हैं और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब अगर आपको समझ आ गया है कि ट्रेंड क्या होता है तो आपने कमेंट बॉक्स में लिखना है कि अप ट्रेंड का मतलब क्या होता है, डाउन ट्रेंड का मतलब क्या होता है और साइडवेज ट्रेंड का मतलब क्या होता है। कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि मुझे समझ आए कि जो कुछ मैं आपको बता रहा हूं वो आपको समझ आ रहा है। और इसके साथ ही वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और हाँ, इस तरीके की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, अगर आपको trading करनी है तो इसके लिए आपके पास एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। तो अगर आप एक बेस्ट डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो कुछ अच्छे डीमैट अकाउंट्स के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे रखे हैं, तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा।
अब नेक्स्ट कंसेप्ट जो आपको समझना है वो है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का कंसेप्ट। लेकिन इस कंसेप्ट को समझने से पहले आपको याद होगा शुरू में मैंने आपको डिमांड एंड सप्लाई के बारे में समझाया था। तो ये जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है ना, ये भी थोड़ा बहुत डिमांड एंड सप्लाई पर ही बेस्ड है। तो मान लीजिए एक शेयर है जिसकी प्राइस सौ रुपए से बढ़ना स्टार्ट हुई और बढ़ते बढ़ते एक सौ बीस रुपए पर गई। अब एक सौ बीस रुपए जाने के बाद शेयर की प्राइस गिरना स्टार्ट हुई और गिरते गिरते वापस हंड्रेड रुपए पे आ गई। उसके बाद वापस आने के बाद शेयर की प्राइस बढ़ने लगी और बढ़ते बढ़ते फिर वन ट्वेंटी रुपीस तक गई और वन ट्वेंटी जाने के बाद वापस दोबारा से आई हंड्रेड रुपीस के आसपास। अब जब ये दोबारा से हंड्रेड रुपीस के आसपास आई है तो यहां पर बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्हें लगेगा कि पहले जो शेयर की प्राइस थी वो सौ रुपए पे आने के बाद बढ़ गई थी, उससे पहले भी सौ रुपए पे आने के बाद बढ़ गई थी, तो यहां पर बहुत ज्यादा चांसेस होंगे कि शेयर की प्राइस सौ रुपए के बाद बढ़ सकती है। तो ऐसे में बहुत सारे इन्वेस्टर्स होंगे जो कि इस शेयर को खरीदना चाहते हैं और उन्हें लगेगा कि अभी शेयर सौ रुपए का मिल रहा है और बार बार सौ रुपए पे शेयर की प्राइस आने के बाद शेयर की प्राइस बढ़ जाती है, तो वो यहां पर बाय करेंगे। अब जब यहां पर बहुत सारे लोग बाय करेंगे तो वापस से शेयर की प्राइस बढ़ जाएगी और बढ़ते बढ़ते जितना भी जाएगी, मान लीजिए फिर से एक सौ बीस रुपए पे चली गई है। तो ये जो सौ रुपए वाला पॉइंट है ये हमारे लिए एक सपोर्ट का काम कर रहा है, क्योंकि यहां पर डिमांड आ रही है। और वो डिमांड क्यों आ रही है? क्योंकि इन्वेस्टर्स या ट्रेडर्स को लग रहा है कि यहां पर वो शेयर सस्ता मिल रहा है और जितनी बार ये रिपीट होगा उतना ज्यादा ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन जाएगा। अब इसी तरीके से आप देख रहे हैं कि बार बार शेयर की जो प्राइस है वो एक सौ बीस रुपए जाने के बाद गिर जा रही है। तो किसी ने सौ रुपए पे खरीदा था, उसने खरीद कर एक सौ बीस रुपए तक रखा और एक सौ बीस जाने के बाद वापस से प्राइस गिरने लग गई, उसने दोबारा सौ पे खरीदा, फिर प्राइस एक सौ बीस पे गई, एक सौ बीस जाने के बाद वापस से सौ रुपए पे आ गई। तो अब तिबारे जब सौ रुपए पे किसी ने खरीदा होगा तो वो देखेगा कि बार बार जो शेयर की प्राइस है ना वो एक सौ बीस रुपए जाने के बाद गिर जाती है, तो इस बार वो एक सौ बीस रुपए पे सेल करना शुरू कर देगा। और जब बहुत सारे इन्वेस्टर्स ऐसा ही करेंगे तो शेयर की प्राइस गिरने लग जाएगी, क्योंकि उस स्टॉक में सप्लाई आ जाएगी। तो इस केस में जो ये एक सौ बीस वाला जोन है, ये वाला जो जोन है, ये इस स्टॉक के लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो इस तरीके से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस काम करते हैं। तो आपको समझ आ गया कि सपोर्ट क्या है, रेजिस्टेंस क्या है। अब यहां पर एक और कंसेप्ट समझ लीजिए कि हर बार तो ऐसा नहीं होगा कि शेयर की प्राइस सौ जाएगी, एक सौ बीस जाएगी, फिर सौ जाएगी, फिर एक सौ बीस जाएगी। एक ना एक टाइम तो ऐसा आएगा कि जब इन्वेस्टर्स को लगेगा कि नहीं यार शेयर की प्राइस ऊपर जा सकती है। उसके पीछे कोई और रीजन हो सकता है। जैसे मान लीजिए यहां पर जब शेयर की प्राइस एक सौ बीस रुपए के आसपास चल रही थी और वहां पर कंपनी को कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिल जाता है, तो ऐसे में बहुत ज्यादा बायर्स उस स्टॉक में आ जाएंगे और उसके बाद शेयर की प्राइस फिर से बढ़ने लग जाएगी। तो अब मान लीजिए शेयर की प्राइस बढ़कर एक सौ बीस रुपए तक चली गई है, तो इस केस में क्योंकि बार बार शेयर की प्राइस एक सौ बीस रुपए पे जाने के बाद गिर जाती थी, तो अब ये वाला जो इसका रेजिस्टेंस है ना, ये अब क्योंकि प्राइस इससे ऊपर जा चुकी है तो ये इसके लिए सपोर्ट बन जाएगा।
और इसके बाद मान लीजिए अगर शेयर की प्राइस एक सौ बीस पे आती है, तो क्योंकि यहां पर बहुत सारे लोगों को लगा था कि इस कंपनी को प्रोजेक्ट मिला है और बहुत सारे लोगों ने यहां पे बाय किया था, तो इसके बाद यहां से प्राइस ऊपर जा सकती है। तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस इसी तरीके से काम करता है। यहां पर हमने आपको सिर्फ बेसिक समझाया है, अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इसके ऊपर ऑलरेडी हमने वीडियो बना रखी है। आप Neeraj Joshi support and resistance लिखकर उसको सर्च कर सकते हैं या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब आपको समझ आ गया है कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या होता है। तो एक बार इसको चार्ट में भी देख लीजिए। यहां पर आप देख सकते हैं कि बार बार शेयर की प्राइस जब इस जोन में आ रही है तो इसके बाद बढ़ जा रही है, तो ये वाला जो जोन है ये इसके लिए सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। अब आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस तो पता चल गया है, बट इसका बेनिफिट क्या है? तो इसका बेनिफिट यह है कि आप भी देख सकते हैं कि कौन सा ऐसा पॉइंट है जहां पर बार बार शेयर की प्राइस आने के बाद बढ़ जा रही है और उस जगह पर आप चाहें तो आप भी बाय कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए कि ये बेसिक चीजें हैं, सिर्फ इसके बेसिस पर आपने trade नहीं लेना है, लेकिन ये आपके बहुत ज्यादा काम आ सकता है और technical analysis में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में हमने देखा था कि शेयर की प्राइस एक ही पॉइंट पर जाने के बाद बार बार नीचे आ रही थी, तो ये वाला पॉइंट हमारा हो गया था सपोर्ट और ये वाला पॉइंट हमारा हो गया था रेजिस्टेंस। तो ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो कि हॉरिजॉन्टल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, ये तो साइडवेज मार्केट में काम कर रहा है, लेकिन हमने आपको बताया है ट्रेंड वाले केस में कि शेयर की जो प्राइस है वो कई बार अप ट्रेंड में भी जाती है और कई बार डाउन ट्रेंड में भी आती है। तो इस केस में हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करेंगे? तो देखिए यहां पर भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होते हैं और यहां पर ये ट्रेंड लाइन की फॉर्म में होते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि शेयर की प्राइस सबसे पहले यहां पर बढ़ना स्टार्ट हुई थी, उसके बाद इस पॉइंट में आई थी, उसके बाद इस पॉइंट में आई थी, उसके बाद इस पॉइंट में आई थी। तो ये चारों पॉइंट से लगते हुए अगर मान लीजिए आप एक लाइन खींच लेते हैं तो ये लाइन आपके लिए एक सपोर्ट की तरह काम करेगी और हो सकता है कि इसके आगे भी शेयर की प्राइस यहां आने के बाद बढ़ जाए। तो इस तरीके से आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। और ऐसे ही इस केस में रेजिस्टेंस अगर आपको देखना है तो ये वाला पॉइंट है जहां पे जाने के बाद प्राइस गिर रही है, फिर ये वाला पॉइंट है जहां पे जाने के बाद प्राइस गिर रही है, फिर ये वाला पॉइंट है। तो अगर आप यहां पे एक लाइन खींच देंगे तो ये भी ट्रेंड लाइन है जो कि आपके लिए एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगी। सेम आप डाउन ट्रेंड के केस में भी इस तरीके से एक सपोर्ट ड्रॉ कर सकते हैं और इस तरीके से ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हैं। अब इसको मैं आपको एक बार चार्ट में भी समझा देता हूं। तो यहां पर मैंने आपके सामने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है। ट्रेंड लाइन कैसे ड्रॉ करनी है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करने हैं, ये चार्ट कहां पर देखने हैं, इसके लिए मैंने Tradingview के ऊपर एक वीडियो बना रखी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, जरूर देखिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं मिले तो सर्च कर लेना trading view by Neeraj Joshi और ये वाली वीडियो देख लेना। और हाँ, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसके साथ ही यार हम बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद ये वीडियोस बनाते हैं, तो हो सके तो अपने व्हाट्सएप स्टेटस या इंस्टाग्राम के स्टेटस पे इस वीडियो को लगा दीजिएगा। और अगर इंस्टाग्राम पे लगाओगे तो मुझे टैग भी करना, मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहां पर आपको ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही है, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो शेयर की प्राइस है वो सबसे पहले इस वाले पॉइंट पे थी, उसके बाद प्राइस थोड़ा गिरी और यहां तक आई, यहां आने के बाद प्राइस बढ़ी और उसके बाद यहां तक आई, उसके बाद फिर से प्राइस लगभग यहां तक गिरी, फिर यहां पर आई, फिर इस तरीके से गिरी, यहां पर आई। और तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो शेयर था वो डाउन ट्रेंड में था और आपको डाउन ट्रेंड क्लियरली नजर आ रहा होगा। लेकिन इसके बाद देखें कि जैसे ही इसने इस पॉइंट को ब्रेक करके शेयर की प्राइस यहां तक गई, उसके बाद शेयर की प्राइस ने यहां पर सपोर्ट लिया, इससे नीचे प्राइस नहीं आई और उसके बाद प्राइस बढ़ने लग गई। तो अगर आपने इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना सीखा होता तो आपको पता चल जाता कि यहां पर इसने ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया है, तो इसका मतलब है कि ट्रेंड चेंज हो सकता है और अभी तक प्राइस गिर रही थी तो अब बढ़ सकती है। और इसके बाद आपको यहां पर कंफर्मेशन भी मिला था क्योंकि यहां पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया था और उसके बाद प्राइस बढ़ने लग गई थी। तो अगर आप यहां पर बाय कर लेते, यहां पर बाय कर लेते तो उसके बाद आप एक अच्छा ट्रेंड कैप्चर कर सकते थे और इस तरीके से पैसे कमा सकते थे। तो इस तरीके से आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और ये सब कैसे करना है उसके लिए वीडियो कौन सी देखनी है वो आपको मैं बता ही चुका हूं। अब इसके बाद technical analysis में नेक्स्ट कंसेप्ट जो आपको समझना है वो है कैंडलस्टिक पैटर्न्स का कंसेप्ट। अब देखो कैंडलस्टिक पैटर्न बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे टाइप के होते हैं। जैसे सिंगल कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं, डबल कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं, ट्रिपल कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं। तो अब देखो ट्रिपल कैंडलस्टिक पैटर्न ही अगर आपको सिर्फ दिखाऊं तो ये सारे ट्रिपल कैंडलस्टिक पैटर्न है और इनको समझाना एक अलग ही पूरा कोर्स है। अब देखो ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न है इसके ऊपर लोग कोर्स बनाकर बेचते हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि हमने कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर एक फ्री कोर्स बना रखा है जिसको आप यूट्यूब में ही देख सकते हैं। और उसको देखने के लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल में जाना है जिसका नाम है neeraj joshi, और वहां पर कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर एक प्लेलिस्ट है, या फिर आप यूट्यूब में सर्च कर लीजिएगा Neeraj Joshi candlestick pattern playlist, और उसके बाद आपको ये वीडियो देखनी होगी। ये एक बहुत ही वास्ट कंसेप्ट है और इसको समझने के लिए आपको टाइम देना होगा और इसको नहीं समझोगे तो फिर technical analysis अधूरा रह जाएगा, इसलिए इसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। इस वाली वीडियो में हमने दस सिंगल कैंडलस्टिक पैटर्न समझाए हैं जिनसे आपको समझ आ जाएगा कि trade लेना कैसे है। इस वीडियो में हमने डबल कैंडलस्टिक पैटर्न समझाए हैं और इसमें हमने ट्रिपल कैंडलस्टिक पैटर्न समझाए हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हमने बताया कि इन कैंडलस्टिक पैटर्न्स को ढूंढना कैसे है और लास्ट वीडियो में हमने एक और कैंडलस्टिक पैटर्न को अच्छे से डिटेल में समझा रखा है। तो इन पांच वीडियोस को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा और एटलीस्ट इन तीन वीडियोस को तो आपने देखना ही है अगर आपको technical analysis को पूरा समझना है। और ये पेड कोर्स में बेचा जाता है जो कि आपको बिल्कुल फ्री में मिल रहा है, तो मैं चाहता हूं कि आप इसको ध्यान से देखें और हो सके तो इस वीडियो के बाद ही इसको देख लीजिएगा। और इस प्लेलिस्ट को देखने के बाद आप कैंडलस्टिक पैटर्न्स के बारे में अच्छे से समझ चुके होंगे।
अब कैंडलस्टिक पैटर्न के बाद जो नेक्स्ट कंसेप्ट आपको technical analysis के लिए सीखना है वो है चार्ट पैटर्न्स। अब देखो चार्ट पैटर्न्स भी बहुत सारे टाइप के होते हैं, जैसे कि एक डब्ल्यू पैटर्न होता है, एम पैटर्न होता है, ट्रायंगल पैटर्न होता है। इसके अलावा भी लगभग बीस से ज्यादा चार्ट पैटर्न्स हैं जो कि आपको सीखने होंगे और इनको सीखकर आपको समझ आएगा कि कहां पर आपको बाय करना है, कहां पर आपको सेल करना है। अब देखो कुछ चार्ट पैटर्न्स के ऊपर तो हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, हमने ट्रायंगल के ऊपर बना रखी है, डब्ल्यू पैटर्न, एम पैटर्न के ऊपर वीडियो बना रखी है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम कैंडलस्टिक पैटर्न की तरह ही आपके लिए चार्ट पैटर्न के ऊपर भी एक कंप्लीट फ्री कोर्स लेकर आए तो कॉमेंट कीजिएगा। अगर आप लोगों के अच्छे खासे कॉमेंट आएंगे तभी हम चार्ट पैटर्न के ऊपर फ्री कोर्स लेकर आएंगे। अब चार्ट पैटर्न के बाद जो नेक्स्ट चीज आपको technical analysis में सीखनी होगी वो है इंडिकेटर्स। अब देखो बहुत सारे टाइप के इंडिकेटर्स होते हैं जो कि आपको चार्ट में देखने को मिलते हैं। जैसे यहां पर इंडिकेटर का एक सेक्शन है, आप यहां पर टेक्निकल्स में जाकर देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि इतने सारे टाइप के इंडिकेटर्स हैं जो कि आप चाहें तो चार्ट में यूज कर सकते हैं। लेकिन ये सभी टाइप के इंडिकेटर्स आपको सीखने की जरूरत नहीं है, बट कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स हैं जो कि आपको सीखने होंगे। फिलहाल एक दो मैं बता देता हूं, लेकिन इसके अलावा इंडिकेटर्स के ऊपर भी हमने दो वीडियोस बना रखी हैं। उन दोनों वीडियोस में दस इंडिकेटर आपको सीखने को मिलेंगे। उन वीडियो को भी आप देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। तो पहला इंडिकेटर जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो है मूविंग एवरेज। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है। ये इंडिकेटर आपको बताता है कि शेयर की जो प्राइस है, इसको आप सिंपल मूविंग एवरेज या एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। इसके ऊपर भी डिटेल में आपको हमारी वीडियो मिल जाएगी, बट अभी फिलहाल समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूं। तो मैंने यहां पर मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल लगा दिया है। तो जब मैंने मूविंग एवरेज लगा दिया है तो आप देख सकते हैं कि शेयर की प्राइस इस तरीके से बढ़ रही थी। हमें यह समझना है कि शेयर की प्राइस किस एवरेज से मूव कर रही है, तो ये हमें यहां पर देखने को मिलता है। अब यहां पर हमने नाइन पीरियड का मूविंग एवरेज यूज कर रखा है। अगर मान लीजिए मैं टू हंड्रेड पीरियड का मूविंग एवरेज यूज कर लेता हूं, तो यहां पर अब पिछली जो दो सौ कैंडल्स हैं उनके हिसाब से हमें पता चलेगा कि शेयर की प्राइस ऊपर है या फिर नीचे है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि पिछली दो सौ कैंडल के हिसाब से शेयर की जो प्राइस है वो बढ़ रही है, इसका मतलब शेयर की प्राइस में तेजी है। अगर ये जो दो सौ ई एम ए है, शेयर की प्राइस इसके नीचे आ जाती है कभी, तो इससे हमें समझ आता है कि शेयर की प्राइस ओवरऑल गिर रही है। तो मूविंग एवरेज एक बहुत ही काम का इंडिकेटर है, इसके बारे में भी डिटेल में वीडियो बना रखी है। जो कुछ भी सीखना चाहते हो उसको सर्च करते वक्त उसके आगे अगर मेरा नाम लिख दोगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी, और हमने हर चीज डिटेल में सिखाई है तो वहां पे आपको अच्छे से सीखने को मिल जाएगा। तो ये एक मूविंग एवरेज इंडिकेटर है। इसके साथ ही एक और बहुत ही यूजफुल इंडिकेटर है, वो है वॉल्यूम। वॉल्यूम बहुत ही काम की चीज है, क्योंकि वॉल्यूम आपको यह बताता है कि एक टाइम पर उस स्टॉक में कितने लोग शेयर बाय एंड सेल कर रहे हैं। ये नीचे जो आपको ग्राफ दिखाई दे रहा है ये वॉल्यूम का चार्ट है। अब यहां पर आपको जो लाइन बड़ी दिखाई दे रही है तो इसका मतलब है यहां पर ज्यादा लोग बाय एंड सेल कर रहे हैं। अगर किसी पर्टिकुलर टाइम पे ज्यादा लोग एक स्टॉक में बाय एंड सेल कर रहे हैं तो इसका सीधा सा मतलब है कि उस स्टॉक में कुछ हलचल हो रही है, तभी तो ज्यादा लोग उस स्टॉक में trade कर रहे हैं। और ऐसे में अगर मान लीजिए शेयर की प्राइस बढ़ रही है और उसके साथ ही वॉल्यूम भी बढ़ रहा है तो यहां पर चांसेस होते हैं कि शेयर की प्राइस और ज्यादा बढ़ सकती है। और अगर मान लीजिए शेयर की प्राइस गिर रही है और उसके साथ भी वॉल्यूम बढ़ रहा है तो वहां पर भी चांसेस हैं कि ज्यादा लोग सेल कर रहे हैं तो प्राइस गिर सकती है। तो ये जो वॉल्यूम है ये भी आपके बहुत ज्यादा काम आ सकता है और इस तरीके से आपका technical analysis कंप्लीट हो जाएगा। हमने अपनी तरफ से एक वीडियो में जितना कुछ सिखा सकते थे वो सब कुछ आपको सिखाया है। अब देखिए चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न, ये तो पूरे कोर्स हैं और ये भी हम आपको फ्री में आप कहां से सीख सकते हैं वो आपको बता रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही लास्ट में एक चीज मेरी जरूर ध्यान से सुन लेना, क्योंकि आप trading में एंटर करने जा रहे हो, trading के बारे में सीखने जा रहे हो, तो मैं चाहता हूं कि आपका कोई नुकसान ना हो, आप कोई गलती ना कर बैठे। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि देखिए trading में रिस्क मैनेजमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये सब स्ट्रेटजी तो आपके काम आएंगी ही, लेकिन आपको रिस्क मैनेजमेंट पे भी ध्यान देना होगा, अपनी साइकोलॉजी पर भी ध्यान देना होगा। इसके ऊपर हमने रिसेंटली एक वीडियो बनाई थी trading For beginners के ऊपर, बहुत ही अच्छी वीडियो, उसको बिल्कुल भी मिस मत करना, प्लीज उस वीडियो को देखना, वो आपके बहुत ज्यादा काम आएगी। और मैं नहीं चाहता हूं कि आपका लॉस हो और आपको पता चले कि इसके पीछे क्या क्या चीजें हैं, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं। तो हमारी trading For beginners के ऊपर जो वीडियो है, दो वीडियो है, इन दोनों वीडियो को जरूर देखिएगा, दोनों आपको अभी स्क्रीन में कहीं ना कहीं पे नजर आ रही होगी। इसी के साथ मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आपने जरूर करना है। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह का क्वालिटी कंटेंट आपको मिले तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके साथ ही अगर मान लीजिए आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ डाउट्स रह गए हैं तो कमेंट कीजिए, हमारी टीम पूरी कोशिश करेगी आपके इन क्वेश्चंस को आंसर करने का। टाइम लग सकता है लेकिन कोशिश करेंगे कि आंसर सबके हों। trading के लिए फ्री डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हो, हमारी जो जो वीडियोस इस वीडियो में हमने बताई है उन्हें देखना चाहते हो तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना और फर्स्ट पिन्ड कमेंट में भी आपको ये सारा डेटा मिल जाएगा। इसके अलावा हमें सोशल मीडिया अकाउंट्स में भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।